सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल को ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले।
वो दिन गए जब महंगे सैनिटरी नैपकिन्स का इस्तेमाल किया जाता था। ये ना तो एनवायरनमेंट फ्रेंडली होते हैं और ना ही कंफर्टेबल। इसीलिए अब मेंस्ट्रुअल कप्स का इस्तेमाल किया जा रहा है। मेडिकल ग्रेड सिलिकॉन से बने बेल आकार के होते हैं मेंस्ट्रुअल कप्स। यह बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होते हैं, जिसे आराम से वजाइना में इंसर्ट किया जा सकता है। लेकिन इसे लेकर अभी भी कई सवाल हैं जो महिलाओं के दिमाग में आते हैं। आज आपको मेंस्ट्रुअल कप्स से जुड़े सभी सवालों के जवाब यहाँ मिल जाएंगे। कैसे करना है इस्तेमाल मेंस्ट्रुअल कप्स को पहले सी शेप में फोल्ड करें और फिर वजाइना में इंसर्ट कर लें। इसे लगाते ही ये अपने आप वजाइना की बाहरी लेयर में फिट हो जाएगा, यानी ये आपके वजाइना को पूरी तरह सील कर देगा। इसे लगाने के बाद हल्का घुमाकर देखें कि ये अच्छे से लगा है या नहीं। इसे 12 घंटे तक चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। क्या होगा फायदा सैनिटरी नैपकिन और टैम्पॉन में लगा ब्लड लंबे समय तक आपके वजाइना के आप-पास लगा रहता है, लेकिन मेंस्ट्रुअल कप्स में नहीं होता। इसमें ब्लड कप में इकट्ठा होता रहता है, जिस वजह से कभी भी टीएसएस टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम नहीं होता। ये एक रेयर बैक्टीरियल बीमारी है जो लंबे समय तक गीले नैपकिन और टैम्पॉन को इस्तेमाल करने से होती है। क्या कहते हैं एक सपर्क डॉक्टर रागिनी अग्रवाल का कहना है कि मेंस्ट्रुअल कप्स आपकी वेजिनल हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इन्हें बार बार इस्तेमाल किया जा सकता है और ये काफ़ी सस्ते भी आते हैं। इसका सबसे बड़ा फायदा है कि ये वातावरण को दूषित नहीं करते। एक कप को आप घंटों तक लगा कर रख सकती हैं। उन्होंने साथ में कहा कि मेंस्ट्रुअल कप सैनिटरी नैपकिन्स और टैम्पॉन की तरह ब्लड को सोखते नहीं है, जिस वजह से वजाइनल इंफेक्शन होने का खतरा बहुत कम हो जाता है। आप इन्हें चार से पाँच साल तक इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके लिए बस ज़रूरी है हर इस्तेमाल के बाद इसे सैनिटाइज करना। आगे उन्होंने कहा कि मेंस्ट्रुअल कप्स को किसी भी उम्र में लड़कियां और महिलाएं इस्तेमाल कर सकती हैं। क्या ना करें डॉक्टर रागिनी अग्रवाल ने बताया कि एक कप को कोई एक ही इस्तेमाल करें। हर इस्तेमाल के बाद इसे अच्छे से साफ करें। इसे गर्म पानी से धोकर साफ किया जा सकता है। आपको बता दें कि एक महिला द्वारा पूरे मेंस्ट्रुअल पीरियड के दौरान इस्तेमाल किए गए सैनिटरी नैपकिन से करीब 125 किलो नॉन बायोडिग्रेडेबल कचरा बनता है। 2011 में हुई एक रिसर्च के मुताबिक भारत में हर महीने 9000 टन मेंस्ट्रुअल वेस्ट उत्पन्न होता है, जो सबसे ज्यादा सैनिटरी नैपकिन से आता है। इतना नॉन बायोडिग्रेडेबल कचरा हर महीने जमीनों के अंदर धंसा जा रहा है, जिससे पर्यावरण को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचता है।
हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। आपका हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।